Hello everyone, welcome to NEET Guru classes. तो आज जो हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं यह है principle of inheritance and variation. काफी अच्छा, काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से जो हमारी यूनिट शुरू होती है वो है genetics. अब genetics यूनिट काफी बड़ी यूनिट है और एग्जाम में क्वेश्चंस भी ज्यादा आते हैं इससे, तो इस यूनिट को आपको अच्छे से पढ़ना है। अच्छा, क्योंकि बड़ा चैप्टर है इसी वजह से मुझे काफी टाइम लग गया इस mind map को बनाने में और टोटल पांच पेज का mind map बना हुआ है, तो हम बाकी पेजेस अभी हटा देते हैं और पहला पेज पढ़ना शुरू करते हैं। ठीक है, इस यूनिट पे ज्यादातर क्वेश्चन जो आते हैं वो कॉन्सेप्चुअल होते हैं, मतलब ये इस चीज पे डिपेंड करता है कि आपने इसको चैप्टर को कितने अच्छे तरीके से समझा हुआ है। ठीक है, तो शुरुआत से वीडियो को आखिरी तक देखिएगा और जो भी मैं समझाने की कोशिश करूंगा हर एक चीज अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। ठीक, तो समझने पे आप पे डिपेंड करता है क्वेश्चन, क्योंकि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन होते हैं तो इस वजह से समझना जरूरी है। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिएगा और अच्छे से समझिएगा, फिर उसके बाद आगे बढ़िएगा। ठीक, और उसके बाद आप क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं चैप्टर से। पहले चैप्टर का नाम principle of inheritance and variation. अब यहाँ पे Inheritance क्या होता है, हमारे मम्मी पापा के जो कैरेक्टर्स होते हैं वो हमारे अंदर आ जाते हैं, इसी को Inheritance कहा जाता है। ठीक, सिंपल भाषा में समझिए, बहुत ज्यादा क्योंकि डेफिनेशन तो NCERT मतलब NEET में पूछा नहीं जाएगा कि आपको Inheritance और वेरिएशन का। ठीक है, तो सिंपल आप समझ लीजिए बस। Inheritance क्या हो गया, मम्मी पापा के कैरेक्टर्स हमारे अंदर आ गए, इसी को Inheritance कहा जाता है। वेरिएशन क्या है कि हम अपने मम्मी पापा से, अपने भाई बहन से अलग दिखते हैं, इसी को कहते हैं वेरिएशन। ठीक है, तो अब आते हैं एक दो पॉइंट NCERT ने जो दिए हैं उसको पढ़ते हैं। Inheritance is basis of heredity. इस लाइन को आपको डायरेक्ट याद रखना है कि Inheritance जो होता है वो बेस होता है हेरिडिटी का। ठीक है, अब इस लाइन को डायरेक्ट याद रखना है क्योंकि NEET में कभी-कभी ऑप्शन में ये लाइन डायरेक्ट ऐसे ही दे देते हैं। ठीक, तो आपको रटी होनी चाहिए लाइन। ठीक, तो हेरिडिटी का बेसिस जो होता है वो Inheritance होता है। दूसरा पॉइंट है साहिवाल काउस। साहिवाल काउस जो है वो developed by artificial selection and domestication in Punjab. इनको आर्टिफिशियल सिलेक्शन से और डोमेस्टिकेशन से पंजाब में डेवलप किया गया था। तो ये पॉइंट आपको ध्यान होना चाहिए, ये भी NCERT के हैं, सारे पॉइंट NCERT के होते हैं। ठीक है, बाहर से मैं कुछ भी नहीं रखता, NCERT पढ़ के आपका सिलेक्शन आसानी से हो सकता है। अब जो मेंडल थे इनके बारे में आपको पढ़ना है, इस चैप्टर के काफी बड़े साइंटिस्ट हैं ये। तो मेंडल जो है उन्होंने गार्डन पीस को यूज किया था, यूज गार्डन पीस मतलब एक्सपेरिमेंट्स में, और इन्होंने सात साल तक एक्सपेरिमेंट किया था, अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ तिरसठ तक। तो अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ तिरसठ तक इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। ये डेट आ जाती है एग्जाम में, आपको याद होनी चाहिए। Different form of same gene is allele. अब किसी एक जीन जो होता है, कोई भी एक जीन, उसका अलग अलग फॉर्म होता है और उन फॉर्म्स को एलील कहते हैं। ठीक है, Mendel call genes as factor. अब जब मेंडल एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो उनके उनके टाइम पे जीन जो है वो वर्ड नहीं था, तो उन्होंने क्या किया, फैक्टर वर्ड यूज किया। ठीक है, या फिर उन्हें पता नहीं था या फिर नहीं था, कुछ ऐसा था, तो उन्होंने फैक्टर वर्ड यूज किया। तो कभी कभी क्वेश्चन आता है कि मेंडल ने जो फैक्टर वर्ड यूज किया था, ये फैक्टर होते क्या है, ये एक्चुअली जीन होते हैं। ठीक, तो क्योंकि जीन वर्ड उस समय था नहीं तो इन्होंने फैक्टर वर्ड यूज कर लिया। अब पनेट स्क्वायर आरसी पनेट नाम के एक साइंटिस्ट के द्वारा दिया गया था और ये ब्रिटिश जेनेटिस्ट थे। ठीक है, ब्रिटिश मतलब ब्रिटेन के रहने वाले थे, और ये होता है पनेट स्क्वायर। ठीक, ये बेसिकली genetics में यूज किया जाता है काफी। अब आते हैं कैरेक्टर्स पे।
जो मेंडल थे उन्होंने पी प्लांट में कई कैरेक्टर्स को स्टडी किया और टोटल सात कैरेक्टर्स स्टडी किए। तो कभी कभी क्वेश्चन यही आता है कि कितने कैरेक्टर्स यूज किए, मतलब स्टडी किए थे मेंडल ने, तो सात कैरेक्टर पी प्लांट में मतलब स्टडी किए थे। अब कोई भी एक कैरेक्टर ले लेते हैं, जैसे स्टेम हाइट। तो स्टेम हाइट का जो कैरेक्टर है इसके दो फॉर्म होंगे, एक होता है टॉल, एक होता है डॉर्फ, एक होता है डोमिनेंट, एक होता है रिसेसिव, ठीक है। तो जो पहले लिखे हैं ये सारे डोमिनेंट है, जो बाद में लिखे हैं ये रिसेसिव है। अब एग्जाम में इससे क्वेश्चन जो शेप हो, मतलब आ, आ सकता है वो इस टाइप से आता है कि कह देते हैं कि पॉड शेप है तुम्हारे पास और पॉड शेप का डोमिनेंट वाला फॉर्म बताओ, तो आपको पता होना चाहिए इन्फ्लेटेड जो है वो डोमिनेंट फॉर्म है, कॉन्स्ट्रिक्टेड जो है वो रिसेसिव फॉर्म है। इस तरह क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो एक बार इसको पढ़ लेते हैं। तो स्टेम हाइट जो होता है इसका टॉल डोमिनेंट होता है, ड्वार्फ रिसेसिव होता है। फ्लावर कलर जो होता है वायलेट कलर डोमिनेंट होता है, व्हाइट कलर रिसेसिव होता है। Flower position axial terminal, pod shape inflated और कॉन्स्ट्रिक्टेड। इन्फ्लेटेड मतलब फूला हुआ, कॉन्स्ट्रिक्टेड मतलब पचका हुआ। पॉड कलर ग्रीन या फिर येलो, सीड शेप राउंड और रिंकल्ड। रिंकल्ड मतलब होता है झुर्रियां पड़ना, जैसे बूढ़े लोग के स्किन पे झुर्रियां पड़ जाती हैं वही रिंकल्ड, ठीक है। सीड शेप मतलब सीड कलर येलो और ग्रीन। तो ये सात कैरेक्टर्स हैं और टोटल चौदह ये आपको मतलब फॉर्म मिल जाएंगे, चौदह फॉर्म, मतलब सात डोमिनेंट और सात रिसेसिव। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब आते हैं अगले टॉपिक पे, इसको हम अभी थोड़ी देर में पढ़ेंगे, पहले यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो ये टॉपिक, अब ये जो है वो मेंडल के एक एक्सपेरिमेंट पे बेस है, Inheritance ऑफ वन जीन या फिर मोनोहाइब्रिड क्रॉस। जब हम एक जीन का Inheritance पढ़ते हैं तो जो क्रॉस कराया जाता है, ये जो क्रॉस कराया गया है इसको हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहते हैं, ठीक है। मोनो मतलब होता है वन। तो ये मेंडल का एक्सपेरिमेंट था। मेंडल ने क्या किया, पी प्लांट में टॉल और ड्वार्फ वाला एक्सपेरिमेंट हम देखेंगे, ठीक है। मेंडल ने इसी तरह एक्सपेरिमेंट बाकी सारी चीजों के साथ भी किया था, ठीक है, मतलब हाइट के साथ, कलर के साथ, पोजीशन के साथ, लेकिन हाइट वाला हमारे मतलब NCERT में दिया गया तो हाइट वाला हमें पढ़ना है, ठीक। तो मेंडल ने क्या किया, पेरेंट लिया कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, ठीक, टॉल और ड्वार्फ। अब इन्होंने फर्स्ट एफ वन होता है फीलियल वन, फीलियल वन मतलब होता है पहली जनरेशन। तो पहली जनरेशन जब इन्होंने क्रॉस कराया तो जो पहली जनरेशन बनी इसमें सारे टॉल प्लांट थे, यानी जो डोमिनेंट कैरेक्टर था सिर्फ वही दिखा। फिर इन्होंने इसकी दो मतलब दो इंडिविजुअल यहां से ले लिए, कैपिटल टी स्मॉल टी और कैपिटल टी और स्मॉल टी, और इन दोनों का क्रॉस करा दिया। तो सेकंड जनरेशन जो हमारी मिली उसमें टॉल और ड्वार्फ दोनों कैरेक्टर थे थ्री इस टू वन रेशियो में। तो मेंडल ने बताया कि जब भी हम क्रॉस कराते हैं तो पहले जनरेशन में जो मतलब कैरेक्टर्स दिखते हैं वो सिर्फ डोमिनेंट वाले दिखते हैं, ठीक, सारे कैरेक्टर्स डोमिनेंट दिखते हैं, और सेकंड जनरेशन में डोमिनेंट और जो आ, मतलब रिसेसिव कैरेक्टर होते हैं दोनों दिखते हैं, ठीक है। तो ये चीज मेंडल ने बताया। अब मोनोहाइब्रिड क्रॉस के लिए ये आपको याद होना चाहिए phenotypic ratio, genotypic ratio. Phenotypic ratio क्या होता है, बाहर से जो दिखता है, जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी बाहर से देखने में टॉल होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी भी टॉल होगा और कैपिटल टी स्मॉल टी, ये तीनों टॉल होंगे, ठीक है, बाहर से देखने में। तो तीन टॉल हो गए और वन मतलब एक डॉर्फ हो गया। तो ये है बाहर फिनोटिपिक रेशियो, यानी जो हमें बाहर से दिखे, तो three is to one phenotypic ratio है।
फिर है जीनोटिपिक रेशियो। जीनोटिपिक रेशियो क्या होता है? एक्चुअल जो जीन्स है उनका रेशियो। जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी एक ही मिलेगा, capital T small T capital T small T, दो कैपिटल टी स्मॉल टी मिलेंगे और स्मॉल टी स्मॉल टी भी वन मिलेगा। तो ये जीनोटिपिक रेशियो मोनोहाइब्रिड क्रॉस में क्या हो गया, one is to two is to one इस फॉर्म में, मतलब capital T capital T capital T small T small T small T, ठीक है। अब मेंडल का वर्क जो है वो काफी ज्यादा मतलब इस वजह से भी आगे नहीं बढ़ पाया था क्योंकि उन्होंने मैथ को यूज किया था, ठीक है। तो मैथ biology वाले जो थे उन्होंने उन्हें मैथ का यूज करना बायो, बायो में बहुत ही अजीब लगा था। तो जो मैथ का यूज किया था मेंडल ने वो ये है। उन्होंने क्या किया, इसको बाइनोमियल कहते हैं। तो यहाँ पे A X plus B Y का होल स्क्वायर इन्होंने इसको यूज किया और इसको यूज करके हम ये रेशियो को ला सकते हैं, वन टू वन इस रेशियो को ला सकते हैं। अब यहाँ पे ए और बी क्या है, ए और बी की वैल्यू होती है वन बाई टू, क्योंकि आधे आधे चांसेस होते हैं कि कैपिटल टी जाएगा किसी जीन में, मतलब किसी ए, जैसे दो बच्चे हुए तो उसमें कैपिटल टी जाएगा या स्मॉल टी, मान लो ये वाला है, कैपिटल टी जाएगा या स्मॉल टी, इसका चांसेस क्या होता है आधा आधा, फिफ्टी परसेंट चांस होते हैं कि किसी बच्चे में कैपिटल टी चला जाएगा या किसी बच्चे में स्मॉल टी चला जाएगा। तो ये ए बी को रिप्रेजेंट करता है और ए बी की वैल्यू क्या होगी वन बाई टू यानी फिफ्टी परसेंट। अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू कैपिटल टी हो गई यानी एक एलील और वाई की वैल्यू स्मॉल टी हो गई यानी दूसरा वाला एलील, ठीक है। तो इसको आपको अगर आप यहाँ पे रखेंगे तो आपको इसका जो इसका जो रेशियो है वो one is to two is to one करके आ जाएगा, ठीक है। लेकिन क्योंकि क्योंकि NEET में ये पूछा नहीं जाता है तो आपको करने करके देखने की जरूरत नहीं है, आप बस ये फॉर्मूला याद रखिएगा कि इस फॉर्मूले को यूज किया था मेंडल ने, ठीक है, बाइनोमियल फॉर्मूला। तो ये हो गया मोनोहाइब्रिड क्रॉस। अब आते हैं, अब यहाँ पे आ जाते हैं, इसको पढ़ लेते हैं। प्योर लाइन या फिर ट्रू ब्रीडिंग क्या होती है? वैरायटीज दैट कॉन्टिन्यूसली इनब्रीडेड, ऐसी वैरायटीज जिनको कॉन्टिन्यूसली इनब्रीड किया जाता है, आपस में ही ब्रीड कराया जाता है, उनको प्योर लाइन या फिर ट्रू ब्रीडिंग वैरायटीज कहते हैं, ठीक है। सो स्टेबल ट्रेट Inheritance, अब ऐसी वैरायटीज जो होती हैं इनके जो ट्रेट Inheritance होता है ये स्टेबल होता है, यानी बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं देखने को मिलता। इनका जो ट्रेट होता है वो डायरेक्ट एक दूसरे एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास हो जाता है, बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। इसको कहते हैं स्टेबल होना, ज्यादा वेरी नहीं करता है, ठीक। फिर दूसरा है टेस्ट क्रॉस। टेस्ट क्रॉस क्या होता है? Dominant phenotypic is crossed with recessive parent. अब डोमिनेंट फिनोटाइप जो होता है उसको रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराया जाता है टू डिटरमाइन अननोन जीनोटाइप। अब ये टेस्ट क्रॉस जो होता है उसको बेसिकली दिखाने के, मतलब ये समझने वाली चीज है, तो इतने आसानी से आपको नहीं समझना चाहिए, मतलब समझ में आएगा, लेकिन आपको याद करना होगा आपको, क्योंकि इतना टाइम भी नहीं है हमारे पास। तो आप याद रखिएगा कि क्यों किया जाता है। पहली चीज तो अननोन जीनोटाइप को निकालने के लिए, ठीक है, ये पता करने के लिए जो जीनोटाइप है उसको पता करना, मतलब मान लीजिए ये हमारे पास रेशियो है, ये सारा रेशियो, अब हमारे पास रेशियो ये आ गया, ठीक है। अब ये जो टू है और वन है, ये दोनों टॉल हैं, टॉल है ना, ये भी टॉल है, ये भी टॉल है, तो हम ये कैसे जाने कि कैपिटल टी कैपिटल टी वाला टॉल है या कैपिटल टी स्मॉल टी वाला टॉल है। तो इसको पहचानने के लिए हम बैक क्रॉस करा सकते हैं, मतलब ये टेस्ट क्रॉस करा सकते हैं। टेस्ट क्रॉस करने पे एक सेकंड थोड़ा छोटा कर दूं, टेस्ट क्रॉस करने पे हमें ये पता चल जाएगा कि टॉल तो है लेकिन कौन सा टॉल है, कैपिटल टी कैपिटल टी वाला टॉल है या फिर कैपिटल टी स्मॉल टी वाला टॉल है, ठीक है। तो इसी को पताने के, पता करने के लिए, अननोन जीनोटाइप को पता करने के लिए हम ये क्रॉस कराते हैं। और क्रॉस किससे कराया जाता है, डोमिनेंट फिनोटाइप का रेसेसिव पेरेंट के साथ। यानी अगर यहाँ पे हम क्रॉस कराएंगे, मतलब, अ, टेस्ट क्रॉस कराएंगे, तो डोमिनेंट फिनोटाइप देखो ये चारों मतलब डोमिनेंट है ना, कैपिटल टी स्मॉल टी में टी डोमिनेंट है, तो डोमिनेंट का कराएंगे हम ड्वार्फ के साथ, ठीक है। ये रिसेसिव मतलब रिसेसिव वाला पेरेंट है ना, तो यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है कि डोमिनेंट फिनोटाइप का हम कराएंगे रिसेसिव पेरेंट के साथ, तो रिसेसिव वाले पेरेंट के साथ क्रॉस कराएंगे, इसी को टेस्ट क्रॉस कहते हैं, ठीक। वैसे टेस्ट क्रॉस मतलब एक समझने वाली चीज है, इतने आसानी से आपको समझ में नहीं आएगी, तो इसको आप या फिर रट लीजिएगा या फिर आप कहीं पे मतलब यूट्यूब पे डाल के देख लीजिएगा टेस्ट क्रॉस, या फिर मैं ही कोई एक वीडियो बना दूंगा टेस्ट क्रॉस पे छोटा सा, ठीक है, एक वीडियो मैं बना दूंगा, आप कमेंट डाल दीजिएगा, मुझे याद दिला दीजिएगा, मैं एक वीडियो छोटा सा टेस्ट क्रॉस का बना दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है, तो आसानी से समझ में आ जाएगा। फिर उसके बाद आप इस mind map को पढ़ेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब जो अब मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट्स किए उनके बेसिस पे दो लॉज दिए, एक को कहते हैं लॉ ऑफ डोमिनेंस और एक को कहते हैं law of segregation. Law of dominance क्या कहता है, in heterozygous pair when allele dominates over other. Heterozygous pair में एक एलील जो होता है वो दूसरे पे डोमिनेट करता है। जैसे ये हेटेरोजाइगस पेयर है, कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है, ये होमोजाइगस पेयर है, ये होमोजाइगस पेयर है। होमोजाइगस मतलब जिसमें दोनों एलील एक ही तरह के हो, हेटेरोजाइगस पेयर मतलब दोनों एलील अलग अलग हो। तो ये अलग अलग एलील वाला है यानी हेटेरोजाइगस पेयर है। अब इसमें कैपिटल टी वाला डोमिनेट कर रहा है, तो यही चीज लिखा हुआ है, in heterozygous pair one allele dominate over other. यहाँ पे कैपिटल टी वाला डोमिनेट कर रहा है स्मॉल टी पे, ठीक है, तो ये होता है लॉ ऑफ डोमिनेंस। अब फैक्टर अकर इन पेयर, इसी के साथ मतलब मेंडल ने यह भी बताया कि जो फैक्टर्स होते हैं वो पेयर में होते हैं, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी और मतलब capital T capital T capital T small T etcetera, इस तरह पेयर में होते हैं। इसके अलावा जो कैरेक्टर्स होते हैं ये कंट्रोल्ड बाय फैक्टर, यही फैक्टर्स जो होते हैं कैरेक्टर को कंट्रोल करते हैं, यानी मतलब बेसिकली ये समझ लें जीन्स जो होते हैं, जीन्स जो होते हैं वो हमारे कैरेक्टर्स कंट्रोल करते हैं। तो ये यहाँ पे जीन्स की जगह मेंडल ने क्या यूज किया था, फैक्टर। तो बेसिकली यही है कि मतलब जो कैरेक्टर्स होते हैं हमारे वो जीन्स के द्वारा या कह लीजिए फैक्टर के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। तो ये हो गया लॉ ऑफ डोमिनेंस। फिर है law of segregation. Law of segregation क्या कहता है, ड्यूरिंग गैमीट फॉर्मेशन, गैमीट बनते समय alleles separate and one gamete receives only one allele. Allele जो एलील्स होते हैं वो सेपरेट हो जाते हैं और एक गैमीट में सिर्फ एक एलील जाता है, ठीक है। तो मतलब अगर ये और ये क्रॉस कर रहे हैं तो आप देखिए किसी भी एक में देख लेते हैं, मान लीजिए ये वाला, मतलब इन दोनों के बच्चे ही तो हैं ये, तो इन दोनों का ये वाला बच्चा है, ठीक। अब इसमें कैपिटल टी इस वाले से कैपिटल टी आ गया है, इस वाले से स्मॉल टी आ गया है, ठीक। इसके अलावा यहाँ पे देखिए capital T small T capital T small T, अगर ये वाला देखते हैं ये वाला बच्चा, तो इसमें से भी कैपिटल टी इनके पास आया है, इनमें से भी कैपिटल टी आ गया है। इस वाले बच्चे को आप देखेंगे तो यहाँ से आपके पास कैपिटल टी आ गया, यहाँ से स्मॉल टी आ गया है। तो इस तरीके से मतलब जब भी गैमीट बनेगा या बच्चे बनेंगे तो जो पेरेंट होते हैं उनमें से ये टी और ये टी ये दोनों अलग हो जाएंगे, ये वाला टी अलग हो जाएगा, ये वाला टी अलग हो जाएगा और एक ही टी किसी एक बच्चे में जाएगा, ठीक है। तो ये है basically during gamete formation alleles separate and one gamete receive only one allele, ठीक है।
तो ये हो गया लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। सेग्रीगेशन जो वर्ड है इसका मतलब होता है सेपरेशन। तो यहाँ से क्या बेसिकली है, एलील्स सेपरेट, एलील्स का सेपरेशन, यही बताया गया इसमें। फिर आते हैं रेसेसिव एलील कैन प्रोड्यूस। अब देखो यहाँ पे डोमिनेंट कौन है, कैपिटल टी वाला डोमिनेंट है, स्मॉल टी रेसेसिव है। तो जो रेसेसिव एलील होता है वो डोमिनेंट मतलब क्यों नहीं हो पाता है डोमिनेंट, तो ये इस वजह से नहीं होता ये क्योंकि ये या फिर लेस एफिशिएंट एंजाइम प्रोड्यूस करेगा, यानी ऐसा एंजाइम प्रोड्यूस करेगा जो काम नहीं कर सकता है, बहुत कम काम कर सकता है, या फिर ऐसा एंजाइम प्रोड्यूस करेगा जो कि नॉन फंक्शनल है, यानी काम ही नहीं कर सकता, या फिर एंजाइम ही नहीं प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। अब जो एंजाइम प्रोड्यूस करेगा वही डोमिनेट करेगा। तो यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी में कैपिटल टी वाला क्यों डोमिनेट कर रहा है, क्योंकि इसने अच्छे से एंजाइम बनाया है, और स्मॉल टी वाला रिसेसिव क्यों है, क्योंकि या फिर इसका एंजाइम जो है वो या फिर लेस एफिशिएंट है, या फिर फंक्शनल नहीं है, या फिर इसने एंजाइम बनाया ही नहीं है, ठीक। तो इस वजह से NCERT ने दिया है ये चीज, ये पॉइंट याद रखिएगा। तो इस वजह से ये क्या है, रिसेसिव है। तो अब चलते हैं दूसरे पेज पे, ये हमारा पहला पेज कंप्लीट हुआ। genetics को समझाना बहुत ही ज्यादा मतलब बड़ा, बहुत ही ज्यादा टफ काम है, तो इस वजह से हो सकता है आपको एक आध दो चीजें ना समझ में आ रही हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक को मैं आपको समझ, समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो ये हमारा पहला पेज हो गया। अब आते हैं दूसरे पेज पे। तो हमारा दूसरा पेज जो है, हमने पिछले पेज पे पढ़ा था लॉ ऑफ डोमिनेंस, इस पेज पे हम पढ़ेंगे exception to law of dominance. अब कोई ऐस, कुछ ऐसे प्लांट्स हैं या फिर एनिमल्स हैं जहां पे हमें लॉ ऑफ डोमिनेंस देखते हैं कि एक्सेप्शन लॉ ऑफ डोमिनेंस का देखने को मिलता है, यानी लॉ ऑफ डोमिनेंस फॉलो ही नहीं करते। तो पहला एक्सेप्शन है लॉ ऑफ डोमिनेंस का इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में क्या होता है, progeny doesn't resemble to any of the parent, मतलब जो दोनों पेरेंट हैं उन दोनों से, उन दोनों में से किसी से भी नहीं मिलती है प्रोजेनी। जो बच्चा पैदा हुआ है वो अपने मम्मी या पापा दोनों में से किसी से भी नहीं मिल रहा है, तो इसको कहते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस। जैसे डॉग प्लांट, डॉग प्लांट का नाम जो है स्नैपड्रैगन या फिर एंटीराइनम स्पीसीज कहा जाता है, मतलब ये साइंटिफिक नेम है। तो डॉग प्लांट में इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखने को मिलता है। अब डॉग प्लांट जो होता है उसमें दो characters R R red colour का फ्लावर प्रोड्यूस कराता है और small small R white colour का फ्लावर प्रोड्यूस कराता है। अब इन दोनों को क्रॉस कराया गया तो जो कैपिटल आर कैपिटल आर मिला वो रेड वाला था, और जो स्मॉल और स्मॉल आर मिला ये व्हाइट वाला था, लेकिन कैपिटल आर और रेड वाला मतलब स्मॉल आर पिंक कलर का आ गया। अब देखिए पिछले वाले में क्या हुआ था, जब कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी आ रहा था तो टॉल बन रहा था, देखो कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी आ रहा था तो टॉल बन जा रहा था, मतलब लंबा फ्लावर बन जा रहा था। ऐसा नहीं हो रहा था कि लंबे और छोटे के बीच में कहीं हो, बीच में कहीं नहीं रह रहा था, लंबा वाला बन जा रहा था। यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, कैपिटल आर के साथ स्मॉल आर आ रहा है तो बीच का कलर आ जा रहा है, ना रेड आ रहा है ना व्हाइट आ रहा है, दोनों से अपने पेरेंट्स से बिल्कुल मिल नहीं रहा, तो इसी को कहते हैं इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है। कैपिटल आर स्मॉल आर जो होता है वो पिंक कलर का फ्लावर देता है, तो ये हो गया इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ये लॉ ऑफ डोमिनेंस का मतलब एक्सेप्शन है। दूसरा एक्सेप्शन है को डोमिनेंस। को डोमिनेंस को मतलब होता है साथ में, तो प्रोजेनी रिसेंबल बोथ पेरेंट। यहाँ पे क्या होता है, प्रोजेनी जो होता है उसमें दोनों पेरेंट के कैरेक्टर दिखते हैं, और इसका एग्जांपल है एबीओ ब्लड ग्रुपिंग।
एबीओ ब्लड ग्रुप जो होता है वो आई जीन से कंट्रोल किया जाता है। इसमें तीन एलील होते हैं, I A, I B, I small I. अब आई ए जो होता है उससे एक मतलब ए ब्लड ग्रुप के कैरेक्टर्स मिलते हैं। आई मतलब इनका काम क्या होता है, शुगर प्रोड्यूस करना बेसिकली। जो आई ए होता है वो अलग तरीके से शुगर प्रोड्यूस करता है, आई बी अलग तरीके की शुगर प्रोड्यूस करता है, और जो स्मॉल आई होता है ये कोई तरीके की शुगर नहीं बनाता, ये शुगर बनाता ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे को डोमिनेंस कहाँ देखने को मिलेगा ये देखिए, जब आई ए और capital I A, capital I A या फिर कैपिटल आई के साथ स्मॉल आई था तो ए ब्लड ग्रुप देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली ये भी ए बनाएगा, ये भी ए बनाएगा तो ए मिलेगा। यहाँ पे ये ए बनाएगा और ये कोई भी शुगर नहीं बनाएगा तब भी तो ए मिलेगा। तो ये दोनों जब करेक्ट मतलब जीनोटाइप रहेंगे तो ए फिनोटाइप में मिलेगा, यानी ब्लड ग्रुप जो है वो ए देखने को मिलेगा। आई बी आई बी और या फिर आई बी और स्मॉल आई, ये दोनों अगर साथ में रहेंगे तो बी जो है वो जीनोटाइप देखने को मिलेगा, बी ब्लड ग्रुप देखने को मिलेगा। अब अगर आई ए और आई बी साथ में आ गए तो ए बी देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखो दोनों कैरेक्टर जो है वो एक्सप्रेस हो रहे हैं। जनरली क्या होता है, एक डोमिनेंट होता था और दूसरा उसके सामने रिसेसिव हो जाता था कि कोई एक कैरेक्टर देखने को मिलता था, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, दोनों कैरेक्टर देखने को मिल रहे हैं, इसी वजह से ये क्या है, को डोमिनेंस है, ठीक है। तो ए बी जो ब्लड ग्रुप है ये को डोमिनेंस का एग्जाम्पल है, ठीक। अब स्मॉल आई स्मॉल आई अगर साथ में रहेंगे तो ये ओ ब्लड ग्रुप कहते हैं हम, ठीक, क्योंकि दोनों में शुगर नहीं है तो बेसिकली जीरो समझ लीजिए आप, जीरो को ही हमने ओ बना दिया है, ठीक है। तो क्योंकि ये भी शुगर नहीं प्रोड्यूस कर रहा, ये भी शुगर नहीं प्रोड्यूस कर रहा, तो ओ ब्लड ग्रुप, ठीक। तो ये हो गया हमारा कोडोमिनेंस का एग्जांपल। अब अगला टॉपिक है हमारा rediscovery of Mendel works in 1900। तो एक्चुअली मेंडल ने जब अपना काम किया था तो ज्यादातर लोगों को इनके काम के बारे में पता ही नहीं चल पाया था। तो इसके अलग अलग रीजन NCERT में दिए हैं, जैसे कि शुरुआत में कम्युनिकेशन बहुत कम था, जैसे रेडियो, टेलीविजन और इंटरनेट, ये ये सारी चीजें थी नहीं, तो लोगों को पता नहीं चल पाया इनके मतलब वर्क के बारे में। इसके अलावा इन्होंने मैथमेटिक्स का यूज कर लिया था बायो में, तो काफी लोग उससे भी नाराज थे, तो ज्यादा मतलब इनके वर्क को काफी अहमियत नहीं मिली। फिर लगभग 50 साल बाद 1900 में जब इन्होंने वर्क किया, उसके 50 साल बाद लगभग 1900 में तीन साइंटिस्ट थे, डी व्रीस, कॉरेंस और शेरमार्क। इन तीनों ने अलग अलग, मतलब ये दूसरे एक दूसरे को जानते नहीं थे, इन तीनों ने मेंडल के वर्क को फिर से मतलब अहमियत दिलाई, ठीक है। तो ये इसे कहा जाता है कि रीडिस्क मतलब फिर से डिस्कवरी हुई मेंडल के वर्क की, ठीक। तो कब हुई, 1900 में, और किसके द्वारा की गई, डी व्रीस, कॉरेंस और शेरमार्क। तो तीनों अलग अलग साइंटिस्ट थे और तीनों अलग अलग अपने अपने प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है रीडिस्कवरी के बारे में। अब हम आते हैं अगले टॉपिक पे। तो दो टॉपिक हमें यहाँ पढ़ना है, मल्टीपल एलिज्म और प्लियोट्रॉपी, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़िएगा, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। तो पहला टॉपिक है मल्टीपल एलिज्म, ज्यादा बड़ा हो गया। तो मल्टीपल एलिज्म क्या होता है, more than two allele of a gene. Multiple मतलब होता है ज्यादा, एलिज्म मतलब एलील। तो एक्चुअली नॉर्मली क्या होता है, एक जीन में दो एलील होते हैं, लेकिन यहाँ पे मल्टीपल एलील्स में एक जीन में दो से ज्यादा एलील देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल आप यहाँ देखिए, हमने अभी आपको पढ़ाया था I gene, I gene ABO blood grouping के लिए। यहाँ पे एलील देखिए कितने एलील है, तीन एलील है। तो नॉर्मली दो एलील होते थे, जैसे आपने अभी स्टेम हाइट वाइट पढ़ा था, अगर मैं आपको दिखाऊं स्टेम हाइट, तो ये देखिए स्टेम हाइट के दो एलील हैं, कैपिटल टी और मतलब जैसे ये कैपिटल टी स्मॉल टी, ये दो एलील हैं। लेकिन अगर स्टेम यहाँ पे देखें ब्लड ग्रुपिंग को, तो आई जीन जो है इसमें तीन एलील है, तो इसे कहते हैं मल्टीपल एलीलिज्म। तो ब्लड ग्रुपिंग जो है वो कोडोमिनेंस का भी एग्जांपल है और मल्टीपल एलीलिज्म का भी एग्जांपल है, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है, तो ध्यान रखिएगा। तो यहाँ एग्जाम्पल मैंने लिख दिया I gene of ABO blood grouping. दूसरा टॉपिक है पीलियोट्रॉपी। पीलियोट्रॉपी क्या होता है? One gene controlling more than one character. अब जनरली क्या होता है, एक जीन जो होता है हमेशा एक ही कैरेक्टर कंट्रोल करता है, लेकिन पीलियोट्रॉपी जीन्स जो होते हैं पीलियोट्रॉपिक, वो एक एक जीन जो होता है वो एक से ज्यादा कैरेक्टर्स को इफेक्ट करता है, ठीक है। अब जैसे इसका एग्जांपल NCERT ने दिया है स्टार्च सिंथेसिस इन पी, कई बार पूछा गया है। स्टार्च सिंथेसिस जो पी में होती है, पी प्लांट में, मटर में, उसे बी जीन नाम का एक जीन होता है जो कि कंट्रोल करता है। इसके दो एलील होते हैं, कैपिटल बी और स्मॉल बी। अब देखिए कैपिटल बी और कैपिटल बी अगर हो गया तो लार्ज स्टार्च ग्रेन बनेगा, यानी स्टार्च का जो ग्रेन है, ग्रेन मतलब कंकड़ समझ लीजिए, मतलब थोड़ा छोटा सा ग्रेन बनता है स्टार्च का, वो बड़ा बनेगा और इसके अलावा राउंड सीड भी होंगे। तो आप देख रहे हो दो कैरेक्टर हो, एक तो स्टार्च ग्रेन का साइज कैरेक्टर है और एक सीड का शेप है कैरेक्टर। तो स्टार्च ग्रेन का साइज भी ये इफेक्ट कर रहा है और सीड के शेप को भी इफेक्ट कर रहा है, तो मतलब एक जीन और दो कैरेक्टर कंट्रोल कर रहा है। तो कैपिटल बी कैपिटल बी में लार्ज स्टार्च ग्रेन हो जाएगा और राउंड सीड भी होंगे। स्मॉल बी स्मॉल बी में स्मॉल स्टार्च ग्रेन होगा और रिंकल्ड सीड होंगे। तो यहाँ भी दो कैरेक्टर देखिए कंट्रोल कर रहा है, स्टार्च ग्रेन का साइज और सीड का शेप। तो दो दो कैरेक्टर यहाँ पे एक ही जीन दो कैरेक्टर कंट्रोल कर रहा है। कैपिटल बी और स्मॉल बी अगर हो जाएगा तो इंटरमीडिएट स्टार्च स्टार्च ग्रेन बनेगा और राउंड सीड बनेंगे, ठीक है। तो स्टार्च सिंथेसिस अगर पूछा जाए पी प्लांट में तो ये पीरियोट्रॉपिक एग्जांपल है। लेकिन ये चीज ध्यान रखिएगा, कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि पी में मतलब क्या चीज पूछा गया ये आपको ध्यान देना है। जैसे अगर पी में पूछा गया है कि स्टेम हाइट जो है पी में वो किस टाइप का जीन है, स्टेम हाइट का जो जीन है, तो वो तो नॉर्मल जीन है ना, वो तो डोमिनेंस को फॉलो कर रहा है। तो ये याद रखिएगा जब स्टार्च सिंथेसिस सामने आपको लिख के दे कि स्टार्च सिंथेसिस जो पी प्लांट में होती है वो किस चीज का एग्जांपल है, पीरियोट्रॉपी का, ठीक है। तो ये पीरियोट्रॉपी हो गया हमारा। अब आते हैं law of independent assortment. Law of independent assortment क्या कहता है, if more two or more characters are inherited, अगर हम दो से ज्यादा कैरेक्टर्स को इनहेरिट करें और उसको पढ़ें तो separation of one character is independent to other. तो एक कैरेक्टर का जो सेपरेशन होगा वो दूसरे कैरेक्टर से एकदम अलग होगा। मान लीजिए हमारे पास दो कैरेक्टर हैं, ठीक है, एक उंगली है और एक उंगली है, ये दोनों अलग अलग कैरेक्टर हैं, ठीक है। तो जिस समय गैमीट बनेंगे तो ऐसा नहीं होगा कि इस कैरेक्टर, मतलब मान लीजिए ये कैरेक्टर है, ये इस गैमेट के साथ जा रहा है, तो ऐसा नहीं होगा कि ये वाला भी कैरेक्टर इसी गैमेट के साथ जाए। ये दोनों अपना अपना रास्ता खुद डिसाइड करेंगे, दोनों अलग अलग जाएंगे या फिर साथ में जाएंगे, मतलब एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करेगा कि ये दोनों, ये जीन जहां जा रहा है वहां ये भी चला जाए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो यही यहाँ पे बेसिकली कहा गया है कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट क्या कहा गया है, अगर दो या दो से ज्यादा कैरेक्टर्स हैं जो कि इनहेरिट किए जा रहे हैं तो एक कैरेक्टर जो है उसका सेपरेशन जो है वो इंडिपेंडेंट है अदर्स से, मतलब बाकी कैरेक्टर कहाँ जा रहे हैं इससे कोई मतलब नहीं उसको, वो अपना पाथ खुद डिसाइड करेगा, ठीक है। तो ये होता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। अब आते हैं Inheritance ऑफ टू जीन्स। अब टू जीन्स का जब Inheritance होता है तो जो क्रॉस कराया जाता है उसको हम डाई हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, मैं लिख दूं, यहीं पे छोटा सा लिख देते हैं कहीं पे, अच्छा यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। ये जो ध्यान रखिएगा, ये जो पार्ट है ये पूरा पार्ट डाई हाइब्रिड क्रॉस का है, डाई हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। तो डाई हाइब्रिड क्रॉस जब हम कराएंगे तो हम दो कैरेक्टर देंगे, जैसे कैपिटल आर कैपिटल आर और कैपिटल वाई कैपिटल वाई। अब जब कैपिटल आर कैपिटल आर है, ये राउंड सीड को शो करता है, तो एक कैरेक्टर हो गया कि सीड का शेप कैसा है, ठीक। कैपिटल वाई कैपिटल वाई जो है वो येलो कलर के सीड को शो कर, मतलब येलो सीड को शो करता है। तो मतलब एक तो कैरेक्टर हो गया सीड का शेप क्या है, और एक कैरेक्टर हो गया कि सीड का कलर क्या है। तो हमने देखिए यहाँ पे दो कैरेक्टर हमने आपको पढ़ाए थे, कैरेक्टर्स कई सारे पढ़ाए थे ना। तो देखिए सीड का शेप और सीड का कलर, तो हमने दो कैरेक्टर को इन्वॉल्व किया और यही यही होता है डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो हमने यहाँ पे फिर मल्टी मतलब इनको क्रॉस कराया, और जब क्रॉस कराएंगे तो एफ वन जनरेशन जो है उसमें capital R small Y R capital Y small Y मिलेगा। अब हम इसकी सेल्फिंग कराएंगे। सेल्फिंग का क्या मतलब होता है? सेल्फिंग मतलब इसको इसी से मल्टी मतलब इसी से क्रॉस करा देना, बार बार मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, मतलब इसका इसी से क्रॉस कराना, ठीक है। तो इसे कहते हैं सेल्फिंग। अब इसका क्रॉस जो है वो काफी बड़ा है और NCERT में इसका पूरा पनेट स्क्वायर बना के दिखाए हैं, लेकिन उतना आपको नहीं जानना। आपको क्या जानना है, बेसिकली फिनोटिपिक रेशियो जो है वो nine is to three is to three is to one आता है इसमें। तो डाई हाइब्रिड में, डाई हाइब्रिड क्रॉस में phenotypic ratio nine is to three is to three is to one आता है। किस सीक्वेंस में? Round yellow, round green, wrinkled yellow और रिंकल्ड ग्रीन। इसको याद करना बहुत आसान है, समझिए इसको। राउंड येलो मतलब जो पेरेंट है उसी के तरह का, देखो राउंड येलो, ठीक है, तो पेरेंट के तरह का राउंड येलो नाइन है, ठीक। ये जो थ्री है ये दोनों रिकॉम्बिनेशन है, मतलब ये नए कॉम्बिनेशन है। जैसे राउंड ग्रीन, इन दोनों पेरेंट्स में राउंड ग्रीन कोई नहीं था, ये नया कॉम्बिनेशन बना है। रिंकल्ड येलो, इन दोनों पेरेंट्स में रिंकल्ड येलो कोई नहीं था, ये नया कॉम्बिनेशन बना है, ठीक है। तो ये जो थ्री और थ्री है ये नए कॉम्बिनेशन है, इनको हम रिकॉम्बिनेशन कहते हैं। फिर है रिंकल्ड ग्रीन, तो ये देखिए रिंकल्ड ग्रीन यहाँ पे है, तो ये वाला भी पेरेंटल है, तो इसको हम पेरेंटल टाइप कहते हैं। राउंड येलो को हम क्या कहेंगे? पेरेंटल टाइप, क्योंकि पेरेंट की तरह है। रिंकल्ड ग्रीन को हम पेरेंटल टाइप कहेंगे। बाकी इन दोनों को, राउंड ग्रीन और रिंकल्ड येलो को हम क्या कहेंगे? ये रिकॉम्बिनेशन है, यानी ये नए कॉम्बिनेशन बने हैं, ठीक है। तो फिनोटाइपिक रेशियो याद करना अब आपके लिए बहुत आसान हो गया। Nine is to three is to three is to one, nine और वन जो है ये पेरेंटल टाइप है, और थ्री थ्री जो है ये दोनों मतलब रिकॉम्बिनेशन है, ठीक है। अब ये हो गया फिनोटिपिक रेशियो। और जीनोटिपिक रेशियो जो होता है वो one two one two four two one two one, इसी तरह याद रख लीजिए, ठीक है। अब ये NCERT में दिया नहीं है वन मतलब जीनोटिपिक रेशियो, लेकिन क्योंकि एग्जाम में कई बार आया है तो आपको मतलब यहाँ पे मैंने रख दिया है, ठीक है। अब इसका इसका सीक्वेंस नहीं याद रखना है, जैसे मैंने इसका सीक्वेंस बताया कि round yellow, round green, wrinkled yellow, wrinkled green के सीक्वेंस में ये है, तो इसका सीक्वेंस आपको नहीं याद रखना क्योंकि बहुत बड़ा सीक्वेंस है, तो आपको एग्जाम में ये पूछा भी नहीं जाएगा, ठीक। तो ये one two one two is to four two one two one, इसी तरह से आप याद रखिएगा, आसान है ना। तो ये हो गया हमारा सेकंड पेज। तो हमने दो पेज पढ़ लिया, अब आते हैं तीसरे पे।
तो ये है हमारा तीसरा पेज और इसमें सबसे पहले हमें पढ़ना है क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance. तो शुरू करते हैं। तो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ Inheritance में सबसे पहले दो साइंटिस्ट आते हैं, सटन एंड बोवेरी। इन्होंने क्या ऑब्जर्व किया? Observe that behaviour of chromosome was same as gene, यानी जो जीन होते हैं और जो क्रोमोसोम होते हैं इनका दोनों का बिहेवियर एकदम सेम टू सेम था। ये सटन एंड बोवेरी ने ऑब्जर्व किया। फिर आए मॉर्गन। मॉर्गन और मेंडल, यही दोनों साइंटिस्ट जो है वो चैप्टर में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब जो मॉर्गन थे इन्होंने ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर यानी फ्रूट फ्लाई पे एक्सपेरिमेंट किया। अब इन्होंने ड्रोसोफिला मेलानोगेस्टर क्यों लिया, इस पे ये सारे पॉइंट्स हैं, क्योंकि अब मतलब इसको पढ़ते हैं और पता चलेगा हमने क्यों इन्होंने फ्रूट फ्लाई ही क्यों ली। तो फ्रूट फ्लाई जो होती है वो can grow on synthetic medium in lab, यानी इसको हम आसानी से लैब में सिंथेटिक मीडियम पे ग्रो कर सकते हैं। सिंथेटिक मतलब आर्टिफिशियल मीडियम पे। लाइफ साइकिल जो होती है इनकी दो हफ्तों की होती है, तो दो हफ्ते में ये पैदा होते हैं, बड़े होते हैं और मर भी जाते हैं। तो इससे हम क्या होता है कि कई जनरेशन हम पढ़ सकते हैं इनका, ठीक है, कई जनरेशन तक इनको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो कम लाइफ साइकिल, ये भी अच्छी बात है। फिर one mating produces large number of progeny, यानी एक ही मेटिंग में कई सारे बच्चे पैदा होते थे, तो इससे मतलब स्टडी करना आसान रहता था, मतलब वेरिएशन का स्टडी करना आसान होता था। फिर male is smaller than female, male और फीमेल में डिफरेंस करना बहुत आसान होता था क्योंकि मेल जो होता था वो छोटा होते थे और फीमेल बड़ी होती थी, ठीक। मेनी ऑब्जर्वेबल ट्रेट्स, ट्रेट्स मतलब होता है कैरेक्टर, तो कई सारे आसानी से दिख जाने वाले कैरेक्टर थे, जैसे बॉडी का कलर, आंखों का कलर, विंग्स का साइज, ठीक है, बॉडी का साइज और विंग्स का कलर, इस टाइप के कई सारे कैरेक्टर थे जो कि हम बाहर से देख के आसानी से ऑब्जर्व कर सकते थे, ठीक है। तो मतलब फ्रूट फ्लाई लेने के काफी ज्यादा फायदे थे। अब मॉर्गन ने दो टर्म दिया, लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझिएगा। लिंकेज क्या होता है? Physical association of genes on same chromosome, मतलब जो जीन्स एक ही क्रोमोसोम पे होंगे वो फिजिकली एसोसिएटेड होते हैं, यानी एक दूसरे से जुड़े होते हैं, तो ये होता है लिंकेज। रिकॉम्बिनेशन क्या होता है? नॉन पेरेंटल जीन कॉम्बिनेशन। अभी अभी आपने डाई हाइब्रिड क्रॉस पढ़ा था, यहाँ पे मैंने बताया था थ्री और थ्री, नाइन और वन जो है ये पेरेंटल टाइप के हैं, और थ्री और थ्री ये एक रिकॉम्बिनेंट है, तो मतलब ये पेरेंट के तरह नहीं है। तो यही यहाँ पे दिया गया है, ये मॉर्गन ने बताया कि जो रिकॉम्बिनेशन था वो नॉन पेरेंटल जीन कॉम्बिनेशन की वजह से होता है, यानी पेरेंट के मतलब पेरेंट के तरह नहीं होते वो जीन कॉम्बिनेशन जो होते हैं, ठीक। तो ये लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन हो गया। मॉर्गन का जो क्रॉस था वो ये है। मॉर्गन ने फीमेल और मेल, ये साइन जो है आपको पता होना चाहिए, इतने दिन से बायो पढ़ना है, ये फीमेल का साइन है और ये मेल का, ठीक है। मॉर्गन ने फीमेल लिया जो कि येलो कलर की बॉडी थी जिसकी, और आंखें व्हाइट कलर की थी, उसको क्रॉस कराया मेल से जिसकी बॉडी ब्राउन कलर की थी और आंखें रेड कलर की थी। अब येलो बॉडी और व्हाइट आई को मॉर्गन ने वाई डब्ल्यू से रिप्रेजेंट किया, स्मॉल वाई स्मॉल डब्ल्यू से, और ब्राउन बॉडी और रेड आई को इन्होंने वाई प्लस और डब्ल्यू प्लस से रिप्रेजेंट किया, ठीक है। ये दोनों प्लस वाला जो टर्म है ये इस इसलिए लगाया गया है क्योंकि ये कैरेक्टर्स जो थे वो डोमिनेंट थे, ठीक। तो यहाँ पे डोमिनेंट शो करने के लिए मॉर्गन ने प्लस का यूज किया, ठीक है। अब इनका क्रॉस कराने पे जो एफ टू जनरेशन मिला इसमें पेरेंटल टाइप 98.7% था और रिकॉम्बिनेंट जो थे वो 1.3% थे। अब ये परसेंटेज जो है वो NEET में कई बार पूछे जाते हैं, काफी अच्छा क्वेश्चन बनता है इन पे, तो परसेंटेज हमेशा याद रखिएगा। यानी येलो बॉडी और ये white eye, brown body, red eye, इनका क्रॉस जो था इनके एफ टू जनरेशन में 98.7% जो बच्चे पैदा हुए वो पेरेंट के तरह थे, ठीक है, पेरेंटल टाइप, और 1.3 जो थे वो रिकॉम्बिनेंट थे, ठीक है, यानी वो थोड़ा अलग थे।
अब ऐसा क्यों हुआ, इतना ज्यादा पेरेंटल के तरह क्यों थे? क्योंकि जीन्स वर टाइटली लिंक्ड, मतलब जो जीन्स थे वो एक दूसरे से लिंक्ड थे, इसी वजह से जहां जीन्स गए वहां साथ में गए, तो इसी वजह से क्या हुआ, पेरेंटल टाइप 98.7% यानी पेरेंट की तरह बहुत ज्यादा दिखे। तो ये पता होना चाहिए आपको, जीन्स वर टाइटली लिंक्ड, ये येलो वाले मतलब उसमें क्रॉस में येलो बॉडी व्हाइट आई और ब्राउन बॉडी रेड आई वाले क्रॉस में, ठीक है, इसमें जीन्स काफी ज्यादा अच्छे से लिंक थे। दूसरा क्रॉस इन्होंने किया व्हाइट आई मिनिएचर विंग का, यानी सफेद आंखें और छोटा विंग, मिनिएचर मतलब छोटा विंग, इसको डब्ल्यू एम से रिप्रेजेंट किया। और जो मेल लिया वो रेड आई का था और नॉर्मल विंग था, इसको डब्ल्यू प्लस और एम प्लस से रिप्रेजेंट किया। अगेन प्लस जो है ये डोमिनेंट को शो करता है। अब इसमें जो एफ टू जनरेशन मिला इसमें पेरेंटल टाइप 62.8% पेरेंट की तरह देखने को मिले और रिकॉम्बिनेंट जो है वो 37.2% यानी काफी अच्छे मतलब परसेंटेज में रिकॉम्बिनेंट भी मिले। अब इस वजह से रिकॉम्बिनेंट ज्यादा मिले क्योंकि जीन्स वर लूजली लिंक्ड, क्योंकि जीन्स जो थे वो लूजली लिंक्ड थे तो आसानी से एक दूसरे से जीन्स अलग हो गए, इस वजह से रिकॉम्बिनेशन हो पाया, ठीक है। जीन्स जब एक ही साथ रहेंगे तो रिकॉम्बिनेशन नहीं हो पाएगा ना, जैसे यहाँ पे जीन्स ज्यादातर क्या थे एक साथ थे, इस वजह से ज्यादातर पेरेंट की तरह हो गए। और यहाँ जीन्स जो है वो लूजली लिंक्ड थे, तो लूजली लिंक्ड थे तो आसानी से अलग अलग हो गए, तो यहाँ पे हम पेरेंटल टाइप ज्यादा मिला लेकिन रिकॉम्बिनेंट भी हमें काफी ज्यादा मिला। तो ये था मॉर्गन का मतलब क्रोमोसोमल थ्योरी। अब आते हैं दूसरे पार्ट पे इस पेज पे। तो अब आते हैं इस पे, एक साइंटिस्ट है अल्फ्रेड स्टर्टेवेंट। ये जो अल्फ्रेड स्टर्टेवेंट है ये एक्चुअली मॉर्गन के स्टूडेंट थे। इन्होंने जेनेटिक मैप बनाया और इन्होंने यूज किया फ्रीक्वेंसी ऑफ रिकॉम्बिनेशन को एज मेजर ऑफ डिस्टेंस, यानी अपने मैप में इन्होंने इस टाइप से किया, जैसे जितना ज्यादा रिकॉम्बिनेशन की फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा डिस्टेंस होगी, जितना ज्यादा रिकॉम्बिनेशन की फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा डिस्टेंस, जितनी कम रिकॉम्बिनेशन की फ्रीक्वेंसी उतनी कम डिस्टेंस, ठीक है। तो यही है यहाँ पे लिखा हुआ है, use frequency of recombination as measure of distance, distance का एक मेजर रखने के लिए रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी को यूज किया, ठीक है। अब आते हैं फिर सेक्स डिटर्मिनेशन पे, ये भी काफी अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और NEET में क्वेश्चन भी इस पे काफी आते हैं, तो अच्छे समझिएगा इसको। सेक्स डिटर्मिनेशन पे जो इनिशियल एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट्स थे, यानी शुरुआत के एक्सपेरिमेंट्स, वो इंसेक्ट्स पे किए गए थे, ठीक है। एक साइंटिस्ट थे हेंकिन, उन्होंने एक्स बॉडी नाम की एक चीज ऑब्जर्व की थी और एक्स बॉडी जो थी वो एक्चुअली एक्स क्रोमोसोम था, ठीक है। क्योंकि हेंकिन के जमाने में एक्स क्रोमोसोम नहीं खोजा गया था तो उन्होंने एक्स बॉडी नाम रख दिया और इसी एक्स बॉडी को हम आगे चल के एक्स क्रोमोसोम बोलने लगे। अब सेक्स डिटर्मिनेशन में दो टाइप के हैं, मेल हेटेरोगैमेटी और फीमेल हेटेरोगैमेटी। मेल हेटेरोगैमेटी में क्या होता है, मेल जो होता है उसका मतलब जो ये क्रोमोसोम होगा वो अलग अलग होगा। देखो जैसे मेल जो है उसका क्रोमोसोम यहाँ पे एक्स ओ है, यहाँ पे मेल का क्रोमोसोम एक्स वाई है, जबकि फीमेल का सेम है। देखो फीमेल का यहाँ भी एक्स एक्स है, फीमेल का यहाँ भी है एक्स एक्स है, ठीक है। तो फीमेल का जैसे जरूरी नहीं है एक्स एक्स हो, जैसे अगर वाई होता फीमेल का तो वाई वाई होता, मतलब फीमेल का सेम होगा, मेल का अलग अलग होंगे दोनों, ठीक है। ये अलग होगा, ये अलग होगा। तो मेल हेटेरोगैमेटी में दो आते हैं, एक्स ओ और X Y type. Female heterogamety में एक आता है Z Y type. Female heterogamety मतलब फीमेल का जो क्रोमोसोम होगा वो अलग अलग होगा। देखो जेड और डब्ल्यू ये फीमेल बना रही है, ठीक है, तो यहाँ पे फीमेल का अलग अलग होगा।
अब एक्सओ वाला जो क्रोमोसोम मतलब सेक्स डिटर्मिनेशन है, ये इंसेक्ट्स में देखा जाता है, एग्जांपल ग्रासहोपर का है। इसमें एक्सओ जो है वो मेल को रिप्रेजेंट करेगा और एक्स एक्स कॉम्बिनेशन जो है वो फीमेल हो जाएगी। यहाँ पे जो ओ लिखा हुआ है ये एक्चुअली जीरो है, क्योंकि मेल में एक कम क्रोमोसोम होता है, ठीक है। तो फीमेल में दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं और मेल में सिर्फ एक ही एक्स क्रोमोसोम होता है। और हम एक्स के आगे यहाँ पे जीरो लिखते हैं उसको ओ पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है, अगर ये पूछा है जीरो क्या है तो ये जीरो कुछ नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं ये जीरो नाम का एक क्रोमोसोम है या ओ नाम का एक क्रोमोसोम है, ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ एक्स क्रोमोसोम है मेल के पास, मेल के पास एक कम क्रोमोसोम है फीमेल से, ठीक है। तो लेकिन हम दिखने के लिए दिखा देते हैं कि एक्स ओ लिख दिया है हमने, ठीक है। ओ मतलब यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा। तो एक्स ओ टाइप में क्या होता है, मेल के पास एक कम क्रोमोसोम होता है, फीमेल के पास एक ज्यादा होता है, ठीक है। अब आते हैं एक्स वाई पे। एक्स वाई में एक्स वाई जो होता है वो मेल में होता है और एक्स एक्स जो होती है वो फीमेल बनेगी। एग्जाम्पल है ह्यूमंस यानी हम लोगों में और मैमल्स में और ड्रोसोफिला में भी हमें ये चीज देखने को मिलता है, एक्स वाई टाइप का सेक्स डिटर्मिनेशन, ठीक। तीसरा है फीमेल हेट्रोगैमेटी वाला Z W type. Z W type में जेड डब्ल्यू जो होगा वो फीमेल होगी और जेड जेड जो होगी वो मेल होगी, और ये एग्जाम्पल बर्ड्स में होता है, बर्ड्स में देखने को मिलता है और ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो याद रखिएगा बर्ड्स में जेड डब्ल्यू टाइप का सेक्स डिटर्मिनेशन देखने को मिलता है, ठीक। तो ये हो गया हमारा सेक्स डिटर्मिनेशन का टॉपिक और ये हमारा तीसरा पेज हो गया। अब हम चलते हैं चौथे पेज पे। तो ये है हमारा तीसरा पेज और इसमें हमें कुछ पढ़ना है म्यूटेशन के बारे में और कुछ डिसीजेस के बारे में। तो शुरू करते हैं म्यूटेशन से। म्यूटेशन का रीजन क्या होता है, डिलीशन, इंसर्शन या duplication of segment of DNA और बेस पेयर। डिलीशन मतलब डिलीट कर देना, हटा देना। इंसर्शन मतलब अंदर ले आना, एक और चीज कुछ इंसर्ट कर देना। डुप्लीकेशन मतलब होता है कॉपी कर बना देना, ठीक है, किसी एक चीज की कॉपी बना देना। अगर हम सेगमेंट ऑफ डीएनए यानी डीएनए का एक सेगमेंट, एक हिस्सा ले लेंगे, उसका डिलीशन, इंसर्शन या डुप्लीकेशन करेंगे, या बेस पेयर्स जो होते हैं डीएनए के अंदर उसका डुप्लीकेशन, इंसर्शन, डुप्लीकेशन मतलब डिलीशन करेंगे तो वो म्यूटेशन हो जाएगा, ठीक है। उससे हमारा जेनेटिक मटेरियल थोड़ा मतलब प्रॉब्लम हो जाती है, जेनेटिक मटेरियल में थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है। अब एक होता है पॉइंट म्यूटेशन। पॉइंट म्यूटेशन क्या होता है, due to single base pair. अगर हम डिलीशन, इंसर्शन या फिर डुप्लीकेशन एक अकेले बेस पेयर का करेंगे तो उससे जो म्यूटेशन होता है उसे पॉइंट म्यूटेशन कहते हैं। अब इंसर्शन या deletion of base pair can cause frame shift mutation. अगर हम ये बेस पेयर का इंसर्शन या डिलीशन कराएंगे तो उससे फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन हो सकता है। ये काफी बड़ा म्यूटेशन होता है, ठीक है। हमारे लेवल पे NCERT ने दिया नहीं है इसके बारे में कुछ ज्यादा खास, सिर्फ इतना बता दिया है कि अगर बेस पेयर्स का इंसर्शन या डिलीशन कराया जाता है तो उससे फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन हो सकता है, ठीक है। अब म्यूटाजेंस, म्यूटाजेंस क्या होता है, फैक्टर्स दैट इंड्यूस म्यूटेशन, ऐसे फैक्टर जो कि म्यूटेशन करा सकते हैं, जैसे कि यूवी रेज, इसके अलावा गामा रेज आगे पढ़ेंगे आप, तो ये सब फैक्टर्स जो होते हैं वो म्यूटेशन, ये इनके द्वारा म्यूटेशन कराया जा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया म्यूटेशन का टॉपिक। अब आते हैं पेडिग्री एनालिसिस पे। तो पेडिग्री एनालिसिस क्या होती है, इससे हम genetics डिसऑर्डर को जनरली पढ़ते हैं किसी एक फैमिली में, ठीक है। तो इसके सबसे मेन चीज है इसका सिंबल्स, इसके सिंबल्स आपको याद होने चाहिए। अगर एक गोला बना हुआ है तो वो फीमेल है, अगर स्क्वायर बना है तो मेल है, अगर इस तरह का बना हुआ है तो उससे कहते हैं सेक्स अनस्पेसिफाइड। अनस्पेसिफाइड मतलब हमें नहीं पता किस सेक्स का है वो, ठीक है।
अगर ये स्क्वायर या गोला ये ये मतलब जो भी है ये, इसके बीच में अगर कलर फिल है तो इसका मतलब होता है ये अफेक्टेड है। कौन सा कलर इससे हमें कोई मतलब नहीं, ठीक है, रेड कलर ब्लू कलर जो भी फिल होगा हमें कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब होता है ये अफेक्टेड है। अफेक्टेड मतलब इसकी कोई बीमारी है, कोई जेनेटिक बीमारी है इसको, ठीक है। मतलब ये मान लो कोई मेल है उसको जेनेटिक बीमारी है, ये मतलब कोई फीमेल है जिसको जेनेटिक बीमारी है, इसका सेक्स हमें नहीं पता लेकिन इसको जेनेटिक बीमारी है इस टाइप से, ठीक। अब मेल और फीमेल के बीच में ये एक लाइन होगी तो इसे कहते हैं मेटिंग। अगर दो लाइन होगी इनके बीच में तो इसे कहते हैं कॉन्सेजिनियस मेटिंग। कॉन्सेजिनियस मेटिंग क्या होता है? बिटवीन रिलेटिव्स, मतलब रिलेशन में अगर मेटिंग हो रही है तो उसे कॉन्सेजिनियस मेटिंग कहते हैं, ठीक है। अब अगर ये दोनों मेट करेंगे तो इससे बच्चे होंगे और बच्चों को हम इस टाइप से दिखाएंगे, ठीक है। ये एक बच्चा, ये एक बच्चा। जो बच्चे को हम पहले दिखाएंगे वो ऑब्वियसली ओल्डर चाइल्ड होगा, ठीक है। मतलब जो पहले पैदा होगा उसको इस साइड दिखाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे पहले दिखाएंगे, और जो बाद में पैदा होगा यंगर चाइल्ड जो होगा उसको बाद में दिखाएंगे, या कह लीजिए राइट हैंड साइड पे दिखाएंगे, ठीक है। तो अब इस टाइप से कोई फिगर दे दिया गया है NEET में, अगर पूछा जाए कि कौन सा बच्चा पहले पैदा हुआ तो ऑब्वियसली ये पहले पैदा हुआ, ये बाद में पैदा हुआ, ठीक। फिर अगर हम इस टाइप से गोला, ट्रायंगल या स्क्वायर बना के हम बताते हैं और इसके अंदर लिख देते हैं फाइव, तो इसका मतलब होता है फाइव अनअफेक्टेड ऑफ स्प्रिंग, मतलब कलर नहीं है तो इस वजह से अनअफेक्टेड। अगर इसके अंदर कलर होता तो अफेक्टेड हो जाता, ठीक है। तो अंदर फाइव लिखा हुआ है मतलब टोटल पांच ऑफ स्प्रिंग है, और क्योंकि कलर नहीं है तो इस वजह से अनअफेक्टेड यानी नॉर्मल ऑफ स्प्रिंग है, ठीक। तो ये पेडिग्री के क्या कहते हैं कई सारे सिंबल्स थे जो कि आपको याद रखने होते हैं। इसके एग्जाम्पल्स जरूर सॉल्व कर लीजिएगा, मतलब बुक में इनसे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखिएगा, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन इससे आते हैं और इसके एग्जाम्पल्स आप सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे जेनेटिक डिसऑर्डर्स के बारे में। जेनेटिक डिसऑर्डर दो तरह के होते हैं, एक को कहते हैं मेंडेलियन डिसऑर्डर और एक को कहते हैं क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। तो जो मेंडेलियन डिसऑर्डर होते हैं due to mutation in single gene, यानी एक अकेले जीन में जब म्यूटेशन होता है तो उसे हम मेंडेलियन डिसऑर्डर कहते हैं। अब इसमें हमने ग्रीन कलर का कर दिया है जिससे आपको पता रहे ये है और ये है और एक अगले पेज पे, ये सारे क्या है, मेंडेलियन डिसऑर्डर्स हैं। तो पहला है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया जो होता है सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है, transmit from unaffected carrier female to male child. तो ये देख रहे हैं आप सेक्स पे डिपेंड कर रहा है, यानी मेल है या फीमेल इस चीज पे डिपेंड कर रहा है, तो इसी वजह से सेक्स लिंक्ड रिसेसिव कहा जाता है, ठीक है। तो अनअफेक्टेड कैरियर फीमेल से मेल चाइल्ड को ट्रांसफर होता है। One protein involve in blood clotting is affected. यहाँ पे क्या होता है, ब्लड क्लॉटिंग के लिए कई सारे प्रोटीन यू, मतलब यूज आते हैं और उसमें से एक प्रोटीन जो होता है वो इफेक्ट हो जाता है, इफेक्ट हो जाता है यानी कह लीजिए खराब हो जाता है या फिर बन नहीं पाता है। अब उस प्रोटीन के ना बनने की वजह से क्या होता है, simple cut result in non stop bleeding. अब सिंपल कट भी अगर बॉडी में लग जाता है तो नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होती है। क्यों? क्योंकि ब्लड का क्लॉटिंग नहीं हो पाती, क्लॉटिंग मतलब जमना, तो जब ब्लड नहीं जमेगा तो नॉन लगातार ब्लीडिंग होती रहेगी, तो ये सिंपल कट जो होता है उससे नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होने लगती है, ठीक। अब females becoming haemophilic is very rare, ये डायरेक्ट आंसर मतलब क्वेश्चन आ जाता है कि फीमेल्स जो होते हैं वो हीमोफिलिक होना उनका बहुत ही रेयर है, ऐसा नहीं देखा जाता, जनरली देखने को नहीं मिलता। As it requires mother at least carrier and father should be hemophilic.
अब ऐसा क्यों है कि फीमेल्स जो है वो उनका हीमोफिलिक होना बहुत रेयर है, क्योंकि इसके लिए ये कॉम्बिनेशन चाहिए, ऐसी कॉम्बिनेशन जिसमें मदर जो है वो कैरियर हो डिसीज की, हीमोफीलिया की कैरियर हो, और फादर जो है वो हीमोफीलिया हो उसे, यानी हीमोफीलिया डिसीज उसे हो। तो इस टाइप का कॉम्बिनेशन ही ऑब्वियसली बहुत ही ज्यादा रेयर है, तो इसी वजह से फीमेल्स जो होती हैं उनका हीमोफिलिक होना बहुत कम है, ठीक है, जबकि मेल्स में काफी ठीक ठाक देखने को मिल जाता है ये। अब क्वीन विक्टोरिया, विक्टोरिया जो है वो हीमोफिलिक कैरियर है, तो इसी वजह से क्वीन विक्टोरिया की फैमिली में कई सारे मेल्स हैं जिनको हीमोफीलिया है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, NCERT में दिया है ये भी। अब आते हैं सिकल सेल एनीमिया पे, दूसरे नंबर पे जो हमारा टॉपिक है सिकल सेल एनीमिया। रीजन क्या होता है सिकल सेल एनीमिया का? Substitution of glutamic acid GAG by valine GUG at sixth position of beta chain of haemoglobin. अब इसको समझो, हीमोग्लोबिन जो होती है उसमें दो, दो चेन होती है, एक होती है अल्फा चेन, एक होती है बीटा, बीटा चेन। तो हीमोग्लोबिन की बीटा चेन की सिक्स्थ पोजीशन पे जनरली मतलब नॉर्मली ग्लूटामिक एसिड होता है, लेकिन ग्लूटामिक एसिड को हटा के अगर वैलिन आ जाएगा तो उससे सिकल सेल एनीमिया हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, substitution of glutamic acid by valine, यानी ग्लूटामिक एसिड का सब्स्टिट्यूशन, यानी ग्लूटामिक एसिड को हटाना और वैलिन को लगाना, किस पोजीशन पे, छठवीं पोजीशन पे, किस चेन में, बीटा चेन में हीमोग्लोबिन की, ठीक है। तो ये आसान है याद रखना, हीमोग्लोबिन की बीटा चेन में सिक्स्थ पोजीशन में ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलिन लगा देना। अब ये जी ए जी और जी यू जी है, ये ट्रिपलेट कोडॉन है। बेसिकली अभी आप इतना समझिए कि ग्लूटामिक एसिड को जी ए जी से रिप्रेजेंट किया जाता है और वैलिन को जी यू जी से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। तो ये, ये इसका रीजन है। अब ये ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। ऑटोसोमल मतलब होता है ऑटोसोम पे डिपेंड करता है। देखिए क्रोमोसोम यहाँ पे एक, मतलब हल्की सी नजर इधर डाल लीजिए, क्रोमोसोम जो होता है टोटल हमारे बॉडी में 46 है, इसमें से दो तरह के हैं, ऑटोसोम और क्रोमोसोम। ऑटोसोम जो है वो 44 है, जो हर एक में सेम होते हैं, मेल में और फीमेल में दोनों में सेम होते हैं, ठीक है। दूसरा है सेक्स क्रोमोसोम, जो कि मेल और फीमेल में अलग होते हैं, और ये दो हैं एक्स एंड वाई, जैसे मेल्स में एक्स वाई होते हैं और फीमेल में एक्स एक्स होते हैं, ठीक है। तो ऑटोसोमल, ये देखो ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, ठीक है। अब इसका जो जीन होता है उसके दो एलील होते हैं, एच बी ए और एच बी एस। अगर H B S H B S दोनों रहेंगे साथ में तभी डिसीज होगी पर्सन को, ठीक। तो अगर H B A H B S साथ में है तो नहीं होगी, H B A H B A है तब तो होगी ही नहीं, लेकिन एच बी एस और एच बी एस दोनों, दोनों एच बी एस हो जाएंगे तो पर्सन को डिसीज हो जाएगी, ठीक है। Chance of transmitted to any progeny is 50%, 50% chance होता है कि किस प्रोजेनी में जाएगा, ज-, क्योंकि सेक्स से लिंक नहीं है। यहाँ पे देखिए चांसेस अलग होते थे, फीमेल में बहुत ज्यादा, बहुत कम चांस है और मेल में ज्यादा चांस है हीमोफीलिया में, क्योंकि ये सेक्स लिंक थी। यहाँ पे ये ऑटोसोमल रिसेसिव है, इसी वजह से आधा आधा 50% का चांस होता है कि मेल में मतलब जो फीम, जो अफेक्टेड पर्सन है उससे किस प्रोजेनी में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ 50% चांस होता है। अब यहाँ पे होता क्या है अब ये समझिए, क्योंकि अब हीमोग्लोबिन में सिक्स्थ पोजीशन पे ग्लूटामिक एसिड की जगह वैलिन आ गया, जैसे ही वैलिन आ जाएगा हीमोग्लोबिन जो होता है उसका पॉलीमराइजेशन हो जाता है। तो it polymerizes due to low oxygen tension, इसको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं मिल पाती तो इसका पॉलीमराइजेशन हो जाता है, ठीक, हीमोग्लोबिन का। अब पॉलीमराइजेशन होने से क्या होता है, this change shape of RBC to sickle like. अब आरबीसी का जो शेप होता है वो बदल के सिकल की तरह होता है, सिकल एक तरह का समझ लीजिए हंसिया, ठीक है, कुछ इस टाइप से ऐसा।
इस टाइप से आरबीसी का शेप हो जाता है। तो मतलब हंसिए के टाइप का जो सिकल होती है, सिकल मतलब उसमें यूज किया जाता है फार्मिंग में, फार्मर्स जो होते हैं, किसान लोग जो होते हैं वो यूज करते हैं, तो सिकल के तरह का आरबीसी का शेप हो जाता है, ठीक। तो अब यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूँ, अगर आपने पिछला mind map पढ़ा होगा मेरा सेल वाला तो आप बता लेंगे आरबीसी का नॉर्मल शेप क्या होता है। मतलब यहाँ पे लिख गया है कि change shape of RBC to sickle like, तो नॉर्मल शेप क्या था? तो अगर आपको पता है तो कमेंट करिए, नहीं तो मैं बता रहा हूँ। आरबीसी का नॉर्मल शेप क्या होता है? राउंड एंड बाई कॉन्केव। तो बाई कॉन्केव शेप था आरबीसी का, और अब क्या हो जाएगा? सिकल लाइक हो गया। तो इसी वजह से सिकल के तरह जब शेप हो जाता है तो इसे कहते हैं हम सिकल सेल एनीमिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सिकल सेल एनीमिया। तो ये हमारा थर्ड पेज मतलब चौथा पेज था। अब आते हैं हम आखिरी पेज पे। तो ये है हमारा पांचवा और आखिरी पेज, और मेरा गला भी बैठ गया इसको समझाते समझाते। <clears throat> ऐसा नहीं है बहुत ज्यादा, पांच पेज बहुत ज्यादा है, लेकिन एक्चुअली क्योंकि पूरा कॉन्सेप्ट बेस्ड चैप्टर है तो हर चीज समझाना पड़ रहा है, इस वजह से बोलना बहुत पड़ रहा है। तो तीसरा है फिनाइल कीटोन्यूरिया, मेंडेलियन डिसऑर्डर। हमने तीन, मतलब हमें तीन पढ़ने, दो हमने पढ़े, हीमोफीलिया और सिकल सेल एनीमिया। तीसरा हम पढ़ रहे हैं फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है। इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। तो फिनाइल कीटोन्यूरिया ये भी ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है और इसको इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म कहते हैं। डायरेक्ट NEET का क्वेश्चन आता है कि इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म कौन है, तो फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है। इनबॉर्न मतलब बचपन से, जब पैदा हुआ इंसान तभी से, ठीक है। अब नॉर्मली क्या होता है, फिनाइल एलानिन का नाम का एक कंपाउंड होता है हमारी बॉडी में जो कि टायरोसिन में बदलता है और उसके लिए एक एंजाइम चाहिए होता है, ठीक। तो फिनाइल एलानिन को टायरोसिन में बदलने के लिए एक एंजाइम चाहिए होता है, लेकिन फिनाइल कीटोन्यूरिया जिस इंसान को होता है उसके अंदर वो एंजाइम नहीं होता। तो lack enzyme that convert phenylalanine to tyrosine. अब क्योंकि फिनाइल एलेनिन टायरोसिन नहीं बन सकता है तो इससे हो, इसका होता क्या है, फिनाइल एलेनिन का क्या होगा, फिनाइल पायरुविक एसिड में बदल जाएगा ये। अब फिनाइल पायरुविक एसिड ब्रेन में एक्युमुलेट हो जाएगा और अगर ब्रेन में एक्युमुलेट हो गया तो मेंटल रिटार्डेशन हो जाएगा। मेंटल रिटार्डेशन मतलब दिमागी रूप से इंसान कमजोर हो जाएगा। इसके अलावा फिनाइल पायरुविक एसिड जो होता है can't absorb by kidney, kidney के द्वारा ये एब्जॉर्ब नहीं किया जा सकता है, इसी वजह से एक्सक्रीटेड थ्रू यूरिन, यूरिन के थ्रू ये बाहर आता है बॉडी से, ठीक है। तो ये दिक्कत हो जाती है फिनाइल कीटोन्यूरिया में, ठीक। अब NCERT ने लिखा है सम अदर मेंडेलियन डिसऑर्डर, दो तीन एग्जांपल और दिए हैं, cystic fibrosis, colour blindness, phenylketonuria तो मैंने यहाँ समझा ही दिया। तो ये आपको याद रखना है, सिस्टिक फाइब्रोसिस, कलर ब्लाइंडनेस और थैलेसीमिया, ये भी क्या है, मेंडेलियन डिसऑर्डर है। इनके बारे में मतलब डिटेल नहीं दिया आपकी बुक में, लेकिन आपको नाम दे दिया गया NCERT ने। NCERT ने बताया है कि ये मेंडेलियन डिसऑर्डर है, तो याद रखिएगा सिस्टिक फाइब्रोसिस, कलर ब्लाइंडनेस और थैलेसीमिया, ये तीनों भी मेंडेलियन डिसऑर्डर है। तो टोटल छह नाम आपको याद रखने हैं, तीन की डिटेल है हमारे syllabus में, बाकी की नहीं है, ठीक। तो ये हमारा हो गया फिनाइल। अब हम आते हैं क्रोमोसोमल वाले डिसऑर्डर पे। मैंने बताया था जेनेटिक डिसऑर्डर दो तरह के, मेंडेलियन और क्रोमोसोमल। तो क्रोमोसोमल जो है वो ये तीन हो गए, ठीक। ये तो मैंने डायरेक्ट एरो से दिखा दिया तो आपको दिक्कत नहीं होगी।
तो अब आते हैं क्रोमोसोमल डिसऑर्डर, एब्सेंस, एक्सेस या फिर एबनॉर्मल अरेंजमेंट ऑफ क्रोमोसोम। यहाँ पे जीन से कोई मतलब नहीं, यहाँ क्रोमोसोम से मतलब है। यहाँ पे क्या होगा, एब्सेंस या एक्सेस या फिर एबनॉर्मल अरेंजमेंट हो जाएगा क्रोमोसोम का। एबनॉर्मल मतलब अलग तरीके से अरेंजमेंट हो जाना, एब्सेंस मतलब, ए, मतलब क्रोमोसोम का ना रहना, और एक्सेस मतलब एक से ज्यादा, मतलब दो से ज्यादा क्रोमोसोम हो जाना। हम लोग डिप्लॉयड है ना, डिप्लॉयड में क्या होता है कि हर एक क्रोमोसोम का दो पेयर होता है। जैसे क्रोमोसोम नंबर वन है तो दो कॉपी होगी क्रोमोसोम नंबर वन की, ठीक है। तो नॉर्मली दो कॉपी होती है। अगर मान लीजिए एक कॉपी क्रोमोसोम नंबर की हट गई, एक ही कॉपी बची, तो ये हो गया एब्सेंस। अब क्रोमोसोम नंबर की तीन कॉपी बन गई तो ये हो गया एक्सेस, ठीक है। और एबनॉर्मल अरेंजमेंट मतलब, एबनॉर्मल अरेंजमेंट मतलब होता है क्रोमोसोम नंबर वन जो है वो जाके किसी और क्रोमोसोम के साथ जुड़ गया गलती से, तो ये होता है एबनॉर्मल अरेंजमेंट, ठीक। तो इसी की वजह से क्रोमोसोमल डिसऑर्डर होते हैं। अब इसमें दो वर्ड आपको जाना है, एक होता है एनोप्लाइडी, एक होता है पॉलीप्लाइडी। एनोप्लाइडी की स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे शायद ई होना चाहिए, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अच्छा स्पेलिंग नहीं आएगी आपको पूछने, मतलब स्पेलिंग नहीं पूछा जाएगा आपसे। तो एन्यूप्लॉइडी क्या होता है, gain loss of chromosome. Gain या फिर लॉस जो होता है क्रोमोसोम का उसे एन्यूप्लॉइडी कहते हैं, ठीक है। जैसा अभी मैंने बताया कि क्रोमोसोम नंबर वन है मान लो, इसके दो, दो कॉपी होती है हमेशा, डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में दो कॉपी रहेगी। तो हम डिप्लॉयड है, क्रोमोसोम नंबर वन की दो कॉपी है, अब एक हट गई, एक ही बची, तो इसको एन्यूप्लॉइडी कहेंगे क्योंकि एक क्रोमोसोम हमने लूज कर दिया, ठीक। तो गेन और लॉस ऑफ क्रोमोसोम क्या है, एन्यूप्लॉइडी। रीजन क्या होता है इसका, failure of separation of chromatid during cell division. अगर आपने सेल डिवीजन वाला चैप्टर पढ़ा है तो ये बहुत आसान है। जब सेल डिवीजन होता है तो क्रोमेटिड सेपरेट होते हैं, और अगर क्रोमेटिड सेपरेट ना हो पाए तो एन्यूप्लॉइडी होने के चांसेस होते हैं, या फिर क्रोमोसोम का लॉस हो जाएगा या फिर गेन हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया एन्यूप्लॉइडी। फिर आते हैं polyploidy, increase in whole set of chromosome. अब ये प्लांट्स में देखने को मिलता है। आप देखते थे कहीं कहीं एन था, कहीं कहीं टू एन था, कहीं कहीं थ्री एन था, तो ये प्लांट्स में देखने को मिलता है, मतलब पूरा पूरा क्रोमोसोम का सेट बन जाना, ठीक है। जैसे हमारे पास 46 क्रोमोसोम होते हैं, 46 के दो गुना क्रोमोसोम हो जाए, 46 के तीन गुना, तीन गुना क्रोमोसोम हो जाए, तो ये होता है पॉलीप्लॉइडी। लेकिन ये देखा कहाँ जाता है, प्लांट्स में जनरली देखा जाता है, एनिमल्स में नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। तो increase in whole set of chromosome, पूरा सेट बन जाए क्रोमोसोम का, बढ़ जाए। Reason failure of cytokinesis after telophase. Telophase मतलब जो होता है, मतलब न्यूक्लियस में डिवीजन होता है, जब न्यूक्लियस का डिवीजन हो जाए उसके बाद साइटोकाइनेसिस हो ही ना पाए, यानी सेल का डिवीजन ही ना हो पाए, तो पॉलीप्लॉइडी की कंडीशन मतलब अराइज होती है, ठीक। तो ये हो गया एन्यूप्लॉइडी और पॉलीप्लॉइडी। अब हम आते हैं तीनों डिसीज पे। तीन तरह के हमें डिसीज पढ़नी है यहाँ पे, और ये तीनों है यहाँ, अब आप देख पा रहे होंगे। तो हमारे पास तीन है, डाउन सिंड्रोम, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम और टर्नर सिंड्रोम, ठीक है। पढ़ते हैं, बहुत ही आसान है ये तीनों। डाउन सिंड्रोम जो होता है, ये डाउन नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने मतलब इसके बारे में बताया था, उन्हीं के नाम पे डाउन रख दिया गया। तो डाउन सिंड्रोम क्या होता है, trisomy of 21। Trisomy of 21 मतलब होता है 21 क्रोमोसोम है। मैंने बताया हम लोग डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, तो 21 की कितने पेयर होंगे, दो पेयर होंगे, लेकिन 21 का एक और पेयर साथ में आ जाता है, तो अब हम कहते हैं ट्राइसोमी। ट्राइसोमी मतलब टू एन प्लस वन, तो हमारे पास दो तो ऑलरेडी थे ही 21 के, ये दोनों ऑलरेडी थे, ये नया आ गया, ठीक। तो trisomy of 21 down syndrome में होती है। अब इसमें क्या होता है, जो इंसान, जो इंसान मतलब अफेक्टेड होगा उसके ये कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे। पहली चीज शॉर्ट स्टेचर। स्टेचर मतलब होता है बॉडी की बनावट, ठीक है, बॉडी की जो डील डॉल कहते हैं, ठीक है। तो बॉडी की जो बनावट होती है वो छोटी होती है। स्मॉल राउंड हेड, छोटा राउंड हेड होगा। फरोड टंग, टंग जो होगी उसमें फरो देखने को मिलेगा, फरो मतलब हल्की गहराई देखने को मिलती है, ठीक है। वैसे फरो मतलब होता है छेद, ठीक, तो मतलब बीच में टंग जो होती है वो हल्की गहरी देखने को मिलती है। पार्शियल ओपन माउथ, हल्का खुला हुआ माउथ रहेगा हमेशा। ब्रॉड पाम विथ क्रीज, जो पाम होगा, पाम मतलब ये हथेली, ये बहुत ब्रॉड होगा और क्रीज बहुत ही गाढ़ी गाढ़ी होंगी। क्रीज मतलब जो लाइनें होती हैं वो, और ये कैरेक्ट मतलब क्रीज जो होंगी वो अलग ही तरह की होती हैं, एक अलग तरह की क्रीज देखने मिलती है डाउन सिंड्रोम में। जैसे एक, एक ऐसी क्रीज देखने, एक ऐसी सीधी लाइन यहाँ से देखने को मिलेगी, यहाँ से लेके यहाँ तक, खूब गाढ़ी गाढ़ी इस टाइप से। तो मतलब ये चीज आपको नहीं याद रखनी, लेकिन आप समझ जाइए कि जो पाम होगा वो ब्रॉड होगा और क्रीज अलग ही तरह की देखने को मिलेंगी, एक कैरेक्टरिस्टिक क्रीज देखने को मिलती है, ठीक। फिजिकल, साइकोमोटर और mental development retarded. Physical development भी नहीं हो सकता है सही से। साइकोमोटर मतलब रिस्पॉन्स वाला, ठीक है, कैसा रिस्पॉन्स इंसान करता है उसका डेवलपमेंट भी नहीं सही से हो पाता है, और मेंटल डेवलपमेंट भी सही से नहीं हो पाता है। ये तीनों डेवलपमेंट रिटार्डेड मतलब कम हो जाते हैं, मतलब पीछे रह जाते हैं, ठीक है। तो डेवलपमेंट सही से बेसिकली ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो पाता है डाउन सिंड्रोम में। तो ये हो गया डाउन सिंड्रोम। फिर आते हैं Klinefelter syndrome. Klinefelter syndrome males में देखने को मिलता है। इसमें क्या हो जाता है, नॉर्मली सबके अंदर 46 क्रोमोसोम, इसमें 47 क्रोमोसोम हो जाते हैं। और कौन सा क्रोमोसोम बढ़ता है, एक्स क्रोमोसोम बढ़ता है, ठीक है। नॉर्मल एक मेल होगा तो उसमें 44 ऑटोसोम होंगे और एक्स वाई नाम का मतलब दो क्रोमोसोम सेक्स के होंगे, लेकिन यहाँ एक्स एक्स वाई हो जाता है, ठीक। अब इससे क्या होता है, masculine development with feminine character, मतलब नॉर्मल इंसान मतलब जो मेल होगा उसका नॉर्मल डेवलपमेंट तो मेल के तरह दिखेगा, लेकिन फीमेल के कैरेक्टर्स उसमें दिखेंगे उस इंसान में। और कैरेक्टर जैसे गाइनकोमेस्टिया, गाइनकोमेस्टिया मतलब होता है ब्रेस्ट का डेवलपमेंट, तो इस इंसान में ब्रेस्ट का डेवलपमेंट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। फिर अफेक्टेड मेल स्टेराइल, जो भी मेल अफेक्ट होगा इससे क्लाइनफेल्टर से वो स्टेराइल होगा। स्टेराइल मतलब जो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाता है, ठीक है, तो वो मेल जो होगा वो स्टेराइल होगा, ठीक। अब ये हो गया क्लाइनफेल्टर। अब आते हैं आखिरी टॉपिक पे, Turner syndrome. Turner syndrome females में होता है, ये भी स्टेराइल हो जाएंगी फीमेल्स में अगर हो जाएगा टर्नर सिंड्रोम तो वो स्टेराइल होंगी, ठीक। रूडिमेंट्री ओवरीज होंगी, रूडिमेंट्री मतलब अंडर डेवलप्ड, मतलब जो अच्छे से डेवलप नहीं हो पाई हो, तो रूडिमेंट्री ओवरीज होंगी। लैक्स सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स, अब ऐसी फीमेल्स होंगी इनमें सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स नहीं होंगे, ठीक है। और इनमें क्या होगा, 45 क्रोमोसोम होंगे। जैसे क्लाइनफेल्टर्स में क्या होता है, 47 क्रोमोसोम, एक बढ़ गया था और यहाँ पे एक कम हो जाएगा, 45 क्रोमोसोम। और कौन कौन सा क्रोमोसोम कौन सा कम हो गया, एक एक्स क्रोमोसोम कम हो गया। 44 नॉर्मल होता है, फीमेल्स का क्या कैरेक्टर होता है, नॉर्मल 44 क्रोम, इसके अलावा एक्स एक्स, यहाँ पे एक्स एक्स दो होने चाहिए थे, एक हट गया तो एक्स ओ हम लिख देते हैं। हमने बताया नहीं ओ हम किस लिए रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि यहाँ पे कुछ है ही नहीं, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, 44 प्लस एक्स ओ, यानी दूसरा वाला एक्स क्रोमोसोम गायब हो गया, तो 45 chromosome, that is they lack Y chromosome, sorry यहाँ पे होगा एक्स क्रोमोसोम, ठीक है। तो दे लैक एक्स क्रोमोसोम, यहाँ पे मैं अभी सही करके लिख दूंगा। तो ये हो गया हमारा टर्नर सिंड्रोम, ठीक। तो अब हमारा ये पूरा चैप्टर खत्म हुआ। तो ये हमारा पांचवा पेज था, ये चौथा पेज, ये तीसरा, दूसरा और ये पहला।
तो thank you so much for watching. Video कैसा लगा ये आप डिस्क्रिप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और मन कहे जो चैनल का सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक वाइक कर दीजिएगा अगर अच्छा लग जाए तो, ठीक है। बाकी शॉर्ट नोट्स काफ़ी सही है। अगर आपने इस चैप्टर को एक आध बार पढ़ा होगा तो आपको एक ए, मतलब बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी इस चैप्टर को अच्छे से समझने में, ठीक। चाहे मैं पढ़ाऊँ चाहे ना पढ़ाऊँ, आपको मतलब इतने अच्छे से मैंने समझा दिया, वैसे तो आपको समझ में आ जाना चाहिए सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इस चैप्टर को समझने में अगर आपने एक बार चैप्टर पढ़ा होगा। अगर आप इस चैप्टर को अभी पहली बार हमसे पढ़े होंगे इस समय तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है, ठीक है, तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। अब इसके बाद आपको एक काम करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस चैप्टर के जरूर करने हैं, ठीक। बिना क्वेश्चन के सिलेक्शन नहीं होता। अगर आप नहीं लगाएंगे, आपके टीचर क्वेश्चन लगाएंगे तो आपके टीचर का सिलेक्शन होगा, आपका नहीं होगा, ठीक है। तो बहुत ही आसान सी बात है, सिंपल सी बात है। क्वेश्चन आपको इस चैप्टर के जरूर करने हैं, ठीक। तो मतलब मैंने हर चैप्टर के लिए आपको क्वेश्चन नहीं बताया, हमने दो ही तीन चैप्टर मेरे ख्याल से आज तक मैंने बताया है जिसमें मैंने इस चीज़ पे बहुत, इस बात पे बहुत ही ज़्यादा मतलब जोर डाला है कि क्वेश्चन करने हैं। तो मैं उसी चैप्टर के क्वेश्चन आपको अच्छे से करने कहता हूँ जिस चैप्टर में मैं जानता हूँ कि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, क्योंकि तो आप ऐसा नहीं एग्जाम में पहली बार बैठेंगे और तुरंत आपका सारा क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। तो नॉर्मली तो जनरली सारे क्वेश्चन हो जाने चाहिए, लेकिन अगर कोई भी हल्का सा कॉन्सेप्ट इधर उधर हुआ तो फिर खराब जाएगा आपका। तो इसी वजह से मैं कह रहा हूँ क्वेश्चन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो ठीक है, थैंक यू वेरी मच, और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। देखने के लिए धन्यवाद।